भारत के राष्ट्रपति काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है Indian Polity का। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो फ्रेंड्स वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। और फ्रेंड्स यकीन मानिए इस टॉपिक से हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और मैं आपको आज की वीडियो में कुल मिला के एक सौ पचास क्वेश्चन करवाने वाला हूँ। ये इस टॉपिक का मास्टर वीडियो है। फ्रेंड्स इतने क्वेश्चन आपको किसी भी बुक में या किसी भी वीडियो में नहीं मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? सही आंसर है ऑप्शन सी 35 वर्ष। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए जो न्यूनतम आयु होती है फ्रेंड्स वो 35 वर्ष होती है, ये आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति पद का प्रावधान है? फ्रेंड्स ये क्वेश्चन हर साल एग्जाम में रिपीट होता है, आप इसे स्टार मार्क कर लीजिए। सही आंसर है ऑप्शन बी अनुच्छेद बावन। अनुच्छेद बावन में फ्रेंड्स भारतीय संविधान के अनुच्छेद बावन में राष्ट्रपति पद का प्रावधान है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अनुच्छेद में कहा गया है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी? सही आंसर है ऑप्शन ए अनुच्छेद 75। भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 75 है फ्रेंड्स इसमें कहा गया है कि प्रधानमंत्री की जो नियुक्ति होगी ये राष्ट्रपति द्वारा होगी। ये क्वेश्चन भी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? सही आंसर है option A Draupadi Murmu. Draupadi Murmu जो है फ्रेंड्स ये भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति बनी है, ये आपको याद रखना है। और Draupdi Murmu जो है फ्रेंड्स ये भारत की पंद्रहवीं भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति बनी है, ये भी आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति का निर्वाचन की रीति के बारे में बताया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए अनुच्छेद 55। भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 55 है फ्रेंड्स इसमें राष्ट्रपति का निर्वाचन की रीति के बारे में बताया गया है, ये आपने याद रखना है। फ्रेंड्स आपको ये वर्ड याद रखना है, राष्ट्रपति के निर्वाचन की रीति, इस बताया गया अनुच्छेद 55 में। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के शपथ के बारे में बताया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए अनुच्छेद 60। भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 60 है फ्रेंड्स इसमें राष्ट्रपति के शपथ के बारे में बताया गया है, ये आपने याद रखना है। देखो फ्रेंड्स ऊपर जो मैंने आपको क्वेश्चन करवाया ना, राष्ट्रपति के निर्वाचन की रीति अनुच्छेद 55 में है। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि राष्ट्रपति के निर्वाचन के बारे में किस अनुच्छेद में बताया गया है फ्रेंड, तब इसका आंसर अलग हो जाएगा, तब इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी अनुच्छेद चौवन। ठीक है फ्रेंड्स, दोनों क्वेश्चन में आपने कंफ्यूज नहीं होना है। निर्वाचन की रीति अलग है और अगर राष्ट्रपति के निर्वाचन के बारे में अकेला पूछें तो अनुच्छेद चौवन है। ठीक है फ्रेंड, दोनों आंसर आपने याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के पुनः निर्वाचन के बारे में बताया गया है? सही आंसर है इसका फ्रेंड्स ऑप्शन, सही आंसर है ऑप्शन ए अनुच्छेद सत्तावन। भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद सत्तावन है इसमें राष्ट्रपति के पुनः निर्वाचन के बारे में बताया गया है।
अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी, भारत के मुख्य न्यायाधीश। भारत के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं फ्रेंड्स, ये राष्ट्रपति को शपथ दिलाते हैं। संसद द्वारा राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया कितने दिन पूर्व सूचना के बाद शुरू की जाती है? सही आंसर है ऑप्शन सी, चौदह दिन। संसद द्वारा राष्ट्रपति पर महाभियोग की जो प्रक्रिया होती है फ्रेंड्स, ये चौदह दिन पूर्व सूचना के बाद शुरू की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसके हस्ताक्षर के बिना कोई कानून नहीं बन सकता है? सही आंसर है ऑप्शन सी, राष्ट्रपति। राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बिना फ्रेंड्स कोई भी कानून नहीं बन सकता, ये आपने याद रखना है, एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है ये। फ्रेंड्स आपको क्वेश्चन का लेवल देख के पता लग रहा होगा कि सभी क्वेश्चन जो हैं एग्जाम ओरिएंटेड हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो फ्रेंड्स पूरे इंडिया में, हर एग्जाम के लिए फ्रेंड्स ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। फ्रेंड्स मैंने आपके लिए बिल्कुल सिलेक्टेड और बेस्ट कॉन्टेंट रखा है और मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन वही रखे हैं जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। लोकसभा के प्रथम सत्र को कौन संबोधित करता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी, राष्ट्रपति। भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं लोकसभा के जो प्रथम सत्र होता है उसे संबोधित करते हैं। राष्ट्रपति का राष्ट्रपति का रिक्त पद कितने दिनों के अंदर भरना होता है? सही आंसर है ऑप्शन बी, छः माह। राष्ट्रपति का जो रिक्त पद होता है फ्रेंड्स ये छः माह के भीतर भरना होता है, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस भाग में आपातकाल के बारे में बताया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी, भाग 18। भारतीय संविधान के भाग 18 में फ्रेंड्स आपातकाल के बारे में बताया गया है, ये आपको याद रखना है। वह राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करता है परंतु राष्ट्र का नेतृत्व नहीं करता, यह कथन किसके लिए लागू होता है? सही आंसर है ऑप्शन सी, राष्ट्रपति। राष्ट्रपति के लिए फ्रेंड्स ये पद, राष्ट्रपति के लिए ये कथन लागू होता है कि वह राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करता है परंतु राष्ट्र का नेतृत्व नहीं करता। ठीक है फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन, लोकसभा को भंग करने की शक्ति किसके पास होती है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए, राष्ट्रपति के पास। लोकसभा को भंग करने की जो शक्ति होती है फ्रेंड्स ये राष्ट्रपति के पास होती है, ये आपने याद रखना है। और फ्रेंड्स आपके लिए एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है कि अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, हमारी करंट अफेयर की जो अर्धवार्षिकी किताब है फ्रेंड्स वो लॉन्च हो चुकी है, करंट अफेयर्स अर्धवार्षिकी 2022 फ्रेंड्स इस बुक को आप फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हो। हर एग्जाम के लिए बुक काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है, हमने सभी क्वेश्चन टॉपिक वाइज लिए हैं। और फ्रेंड्स अगर आपने जीके की बुक लेनी है तो रवि जीके बुक भी लॉन्च हो चुकी है, ये रवि करंट अफेयर्स बुक है, ऐसे ही रवि जीके बुक है फ्रेंड्स, उसको भी आप फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हो फ्रेंड्स। ठीक है, हर एग्जाम के लिए काफ़ी यूजफुल है, हमने बेस्ट कॉन्टेंट अपनी बुक में रखा है टॉपिक वाइज। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत का संवैधानिक प्रधान कौन होता है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए, राष्ट्रपति। भारत के जो फ्रेंड्स राष्ट्रपति होते हैं ये भारत के संवैधानिक प्रधान भी होते हैं, ये आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन, आपातकाल लगाने की शक्ति किसके पास होती है? सही आंसर है ऑप्शन बी, राष्ट्रपति के पास। भारत के राष्ट्रपति के पास आपातकाल लगाने की शक्ति होती है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति के पास कितने तरह की वीटो शक्ति होती है? सही आंसर है ऑप्शन बी, तीन तरह की। भारत के राष्ट्रपति के पास फ्रेंड तीन तरह की वीटो शक्ति होती है, ये आपने याद रखना है।
भारत के राष्ट्रपति के पास कौन सी तीन वीटो शक्ति होती है? सही आंसर है ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। तो यह आंत्य यह आंत्यतिक वीटो, दूसरा है निलंबनकारी वीटो, तीसरा है पॉकेट वीटो। ये तीन तरह की वीटो शक्ति होती है भारत के राष्ट्रपति के पास। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति किस राज्य से थे? आंसर है इसका ऑप्शन बी, बिहार। बिहार राज्य से थे स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति। राष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? सही आंसर है ऑप्शन डी, सम, समानुपात समानुपातिक प्रतिनिधित्व एवं एकल संक्रमणीय मत पद्धति। ये आपने याद रखना है। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति के चुनाव के लिए प्रस्तावक एवं अनुमोदकों की कम से कम कितनी संख्या होनी चाहिए? आंसर इसका ऑप्शन ए, पचास पचास। फ्रेंड्स, राष्ट्रपति के चुनाव के लिए 50 प्रस्तावक एवं 50 अनुमोदकों की कम से कम संख्या होनी चाहिए। ये क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन, किसी विधि के प्रश्न पर सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेने का अधिकार किसको है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए, राष्ट्रपति के पास। किसी विधि के प्रश्न पर सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेने का अधिकार है राष्ट्रपति के पास, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। भारत भारत के राष्ट्रपति अपनी शक्तियों का प्रयोग करते हैं। सही आंसर है ऑप्शन ए, सीधे अथवा अपने अधीनस्थ अधिकारियों द्वारा। फ्रेंड्स, आपको याद रखना है जो भारत के राष्ट्रपति होते हैं अपनी शक्ति का प्रयोग कब करते हैं, या वो सीधे करेंगे या अथवा अपने अधीनस्थ अधिकारों द्वारा, अधिकारियों द्वारा। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के सत्तरवें संशोधन द्वारा भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में किन दो केंद्र शासित प्रदेशों को भाग लेने का अधिकार दिया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये। सही आंसर है ऑप्शन सी, दिल्ली तथा पुडुचेरी। दिल्ली तथा पुडुचेरी जो दो केंद्र शासित प्रदेश है फ्रेंड्स, इन्हें अधिकार दिया गया है सत्तरवें संशोधन के द्वारा कि भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में हिस्सा ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति के निर्वाचन में राज्य का मुख्यमंत्री मतदान करने के लिए पात्र नहीं होता यदि। सही आंसर है इसका ऑप्शन ए, वह राज्य विधानमंडल में उस सदन का सदस्य हो। अगला क्वेश्चन, सार्वजनिक महत्व के लिए विषय पर राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के तहत सर्वोच्च न्यायालय से कानूनी परामर्श ले सकता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, अनुच्छेद 143। भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 143 है फ्रेंड्स, इस अनुच्छेद के तहत फ्रेंड्स जो राष्ट्रपति होता है सर्वोच्च न्यायालय से कानूनी परामर्श ले सकता है। अगला क्वेश्चन, विदेशों को भेजे जाने वाले विभिन्न संसदीय प्रतिनिधि मंडलों के लिए व्यक्तियों का नामांकन कौन करता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी, भारत के राष्ट्रपति।
राष्ट्रपति को भत्ते के अलावा प्रतिमाह कितना वेतन प्राप्त होता है? सही आंसर है ऑप्शन ए पाँच लाख। राष्ट्रपति को फ्रेंड्स भत्ते के अलावा ये आपको याद रखना है प्रतिमाह पाँच लाख का वेतन प्राप्त होता है। नामांकन के समय राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार को जमानत के तौर पर कितना रुपए जमा कराना पड़ता है? सही आंसर है ऑप्शन ए पंद्रह हजार। नामांकन के समय फ्रेंड्स राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार को कुल मिला के पंद्रह हजार जमानत के तौर पर रुपए जमा कराना पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, लोकसभा द्वारा पारित विधेयक यदि राष्ट्रपति लोकसभा का पुनर्विचार के लिए लौटाता है और लोकसभा उसे पूर्वता पास करके राष्ट्रपति के पास भेज देती है तो राष्ट्रपति विधेयक को, सही आंसर है इसका ऑप्शन ए अनुमति देगा। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति का कौन सा अधिकार है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी विधायी अधिकार। अध्यादेश जारी करने का जो अधिकार होता है फ्रेंड्स राष्ट्रपति का विधायी अधिकार है, ये आपको याद रखना है। भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है, सही आंसर है ऑप्शन बी भारत में वंशा वंशानुगत शासन नहीं है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन, भारत के राष्ट्रपतियों में से कौन कुछ समय के लिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन के महासचिव भी थे? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी ज्ञानी जैल सिंह। अगला क्वेश्चन, लाभ के पद का निर्णय कौन करेगा? सही आंसर इसका ऑप्शन ए संघीय संसद। संघीय संसद जो होता है फ्रेंड्स लाभ के पद का निर्णय करता है। किसी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का संवैधानिक अधिकार किसको है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए राष्ट्रपति। राष्ट्रपति के पास फ्रेंड्स किसी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का संवैधानिक अधिकार है, यह आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, भारतीय गणतंत्र का वह कौन सा राष्ट्रपति था जो सदा भारतीय धर्म निरपेक्षता को सर्वधर्म सम, सर्वधर्म समभाव कह, कहता रहा? सही आंसर इसका option A doctor S Radhakrishnan. अगला क्वेश्चन, भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किया गया था। आंसर इसका ऑप्शन बी संविधान सभा द्वारा। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में हर साल रिपीट होता है कि जो भारत के पहले राष्ट्रपति थे फ्रेंड्स डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इनका चुनाव संविधान सभा द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन, यदि भारतीय उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र करने का निर्णय लेते हैं तो वह अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करके लिखेंगे? सही आंसर इसका ऑप्शन ए राष्ट्रपति को। यह आपने याद रखना है। भारतीय संविधान में निर्वाचित राष्ट्रपति का प्रावधान किस देश से लिया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए अमेरिका। भारतीय संविधान में फ्रेंड्स निर्वाचित राष्ट्रपति का जो प्रावधान है ये अमेरिका देश से लिया गया है, ये आपको याद रखना है।
अगला क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय के एकमात्र न्यायाधीश कौन है जिन्होंने राष्ट्रपति पद की शपथ ली है? सही आंसर है ऑप्शन सी मोहम्मद हिदायतुल्ला। मोहम्मद हिदायतुल्ला सर्वोच्च न्यायालय के एकमात्र न्यायाधीश हैं जिन्होंने राष्ट्रपति पद की शपथ ली है, यानी कि वो राष्ट्रपति बने हैं। फ्रेंड्स, आपको क्वेश्चन का लेवल देख के पता लग रहा होगा सभी क्वेश्चन एग्जाम ओरिएंटेड है। फ्रेंड्स, अगर आपने डेली करंट अफेयर पढ़ना है उसके लिए हमारा अलग से चैनल है जिसका नाम है करंट अफेयर्स बाय रवि। आप current affairs by Ravi YouTube channel को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। पूरे यूट्यूब पे फ्रेंड्स एक नंबर चैनल है करंट अफेयर्स के लिए और डेली फ्री पीडीएफ भी दिया जाता है और डेली पाँच बजे इसकी वीडियो आ जाती है करंट अफेयर्स की। हर एग्जाम के लिए फ्रेंड्स काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है हमारा करंट अफेयर्स का चैनल और आप सभी को पता है कि एग्जाम में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन करंट अफेयर्स के आते हैं। अगला क्वेश्चन, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? सही आंसर है ऑप्शन डी राष्ट्रपति। भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं ये भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के कार्यकाल राष्ट्रपति के कार्यालय की शर्तों के बारे में बताया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन डी अनुच्छेद अनुच्छेद उनसठ। अनुच्छेद उनसठ में फ्रेंड्स राष्ट्रपति के कार्यालय की शर्तों के बारे में बताया गया है। अगला क्वेश्चन, किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के पद की रिक्तता भरने के लिए चुनाव का समय और आकस्मिक निर्वाचन को भरने के लिए निर्वाचित व्यक्ति के पद का कार्यकाल के बारे में बताया गया है? सही आंसर इसका ऑप्शन ए अनुच्छेद बासठ। भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद बासठ है फ्रेंड्स, इसमें राष्ट्रपति के पद की रिक्तता भरने के लिए चुनाव का समय और आकस्मिक निर्वाचन को भरने के लिए निर्वाचित व्यक्ति के पद का कार्यकाल बताया गया है। ये आपको याद रखना है। फ्रेंड, इसके बाद ना मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन का रिवीजन रखा है, तो रिवीजन वाला पार्ट आप जरूर देखना और लास्ट में दो क्वेश्चन का टेस्ट भी है। और फ्रेंड्स, आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि आपको अगला वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए, मतलब कौन सा टॉपिक आपने कंप्लीट पढ़ना है वो मैं आपके लिए ज़रूर लेकर आऊँगा, चाहे वो Polity का हो, चाहे History का हो, चाहे साइंस का हो, चाहे Geography का हो। आपने मुझे कमेंट जरूर करना है, मैं आपके लिए वो मास्टर वीडियो लेकर आऊँगा सबसे ज़्यादा क्वेश्चन के साथ। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के कार्य एवं शक्ति का प्रावधान है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी अनुच्छेद तिरपन। अनुच्छेद तिरपन में में राष्ट्रपति के कार्य एवं शक्ति का प्रावधान है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के निर्वाचन के बारे में बताया गया है? सही आंसर है ऑप्शन डी अनुच्छेद चौवन। भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौवन में राष्ट्रपति के निर्वाचन के बारे में बताया गया है। अगला क्वेश्चन, किस अनुच्छेद द्वारा राष्ट्रपति किस अनुच्छेद द्वारा राष्ट्रपति द्वारा राज्यों पर राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी अनुच्छेद 356। भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 356 है फ्रेंड्स, इसमें राष्ट्रपति द्वारा राज्यों पर राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के पदावधि के बारे में बताया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी अनुच्छेद छप्पन। भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद छप्पन है फ्रेंड्स, इसमें राष्ट्रपति के पदावधि के बारे में बताया गया है।
अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति पद की योग्यताओं का उल्लेख बताया गया है? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी अनुच्छेद अट्ठावन। भारतीय संविधान का अनुच्छेद अट्ठावन जो है ये इसमें राष्ट्रपति पद की योग्यताओं का उल्लेख बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत देश में युद्ध या बाहरी आक्रमण की स्थिति में आपातकाल लगा सकता है? सही आंसर है ऑप्शन ए अनुच्छेद तीन सौ बावन। भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद तीन सौ बावन है इसमें इसमें राष्ट्रपति देश में युद्ध या बाहरी आक्रमण की स्थिति में आपातकाल लगा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आर्थिक संकट की स्थिति में आपातकाल लगा सकता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी अनुच्छेद 360। भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 360 है फ्रेंड्स, इस अनुच्छेद के अंतर्गत जो राष्ट्रपति होते हैं फ्रेंड्स ये आर्थिक संकट की स्थिति में आपातकाल लगा सकते हैं, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति पर महाभियोग के बारे में बताया गया है? आंसर है इसका ऑप्शन बी अनुच्छेद इकसठ। भारतीय संविधान का अनुच्छेद इकसठ है, इसमें राष्ट्रपति पर महाभियोग के बारे में बताया गया है। अगला क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति क्षमादान की शक्ति के बारे में बताया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी अनुच्छेद बहत्तर। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा में विशेष ज्ञान या व्यवहारिक अनुभव रखने वाले बारह व्यक्तियों को राज्यसभा में मनोनीत कर सकता है? सही आंसर है ऑप्शन सी अनुच्छेद 80। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 80 है फ्रेंड्स, जिसमें बारह व्यक्तियों को राज्यसभा में मनोनीत कर सकता है भारत के राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राष्ट्रपति किसी अपराधी की सजा को क्षमा कर सकता है? सही आंसर है ऑप्शन ए अनुच्छेद बहत्तर। भारतीय संविधान के अनुच्छेद बहत्तर के अनुसार राष्ट्रपति किसी अपराधी की सजा को क्षमा कर सकता है। निम्न में से कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के चुनाव प्रणाली को बताता है? एग्जाम में कई बार पूछा गया क्वेश्चन है ये। सही आंसर है ऑप्शन डी अनुच्छेद पचपन। अनुच्छेद पचपन में राष्ट्रपति के चुनाव प्रणाली को बताया गया है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आ रहा है, वीडियो का कंटेंट पसंद आ रहा है, क्वालिटी पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना फ्रेंड्स, और मुझे फीडबैक जरूर देना कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगती है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में राष्ट्रपति पर महाभियोग का प्रावधान किस देश से लिया गया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर है ऑप्शन डी अमेरिका। अमेरिका देश से लिया गया है फ्रेंड्स भारतीय संविधान में राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति पद की योग्यता क्या होती है? सही आंसर इसका ऑप्शन ई उपयुक्त सभी। भारत का नागरिक हो, 35 वर्ष की आयु पूरा कर चुका हो, लोकसभा सदस्य बनने योग्य हो, किसी लाभ के पद पर ना हो, ये राष्ट्रपति पद की योग्यता होती है।
अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? सही आंसर है ऑप्शन बी पाँच वर्ष का। राष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, किसी भी राज्य के ऊपर राष्ट्रपति शासन लगाने की शक्ति किसके पास होती है? सही आंसर है ऑप्शन बी राष्ट्रपति के पास। किसी भी राज्य के ऊपर राष्ट्रपति शासन लगाने की शक्ति होती है राष्ट्रपति के पास, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, संसद के लोकसभा और राज्यसभा के अलावा तीसरा अंग कौन सा है? सही आंसर है ऑप्शन डी राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जो है फ्रेंड्स ये तीसरा अंग है लोकसभा और राज्यसभा के अलावा, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अनुसार कोई व्यक्ति कितनी बार राष्ट्रपति बन सकता है? सही आंसर है ऑप्शन डी कितनी बार भी बन सकता है, मतलब कोई भी इसकी सीमा नहीं है, कोई भी लिमिट नहीं है, ठीक है। तो आपको याद रखना है भारतीय संविधान के अनुसार कोई भी व्यक्ति कितनी बार भी राष्ट्रपति बन सकता है। संविधान के अनुसार राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे दे सकता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। सही आंसर है ऑप्शन ए उपराष्ट्रपति को। संविधान के अनुसार राष्ट्रपति जो होते हैं अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को दे सकते हैं। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति उम्मीदवार के लिए निर्वाचित मंडल के कितने सदस्य प्रस्तावक होते हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी 50। राष्ट्रपति उम्मीदवार के लिए निर्वाचित मंडल के कुल 50 सदस्य जो होते हैं प्रस्तावक होते हैं। राष्ट्रपति उम्मीदवार के लिए निर्वाचित मंडल के कितने सदस्य अनुमोदक होते हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए 50। राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने के लिए सदन के कितने सदस्यों का लिखित प्रस्ताव होता है? सही आंसर है ऑप्शन सी एक चौथाई। राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने के लिए सदन के कुल एक चौथाई सदस्यों का लिखित प्रस्ताव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, राष्ट्रपति के त्यागपत्र की सूचना उपराष्ट्रपति किसे देता है? सही आंसर इसका, सही आंसर इसका ऑप्शन बी लोकसभा अध्यक्ष को। राष्ट्रपति के त्यागपत्र की सूचना जो उपराष्ट्रपति होते हैं फ्रेंड्स ये लोकसभा अध्यक्ष को देते हैं। ये क्वेश्चन भी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए अधिकतम आयु कितनी होनी चाहिए? सही आंसर है ऑप्शन डी कोई आयु सीमा नहीं है। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए अधिकतम आयु होती है फ्रेंड्स, इसकी कोई भी आयु सीमा नहीं है, मतलब कितनी भी आयु का हो सकता है। और न्यूनतम आयु मैंने आपको बताया था 35 वर्ष होना चाहिए। संविधान के उल्लंघन में राष्ट्रपति को उसके पद से कैसे हटाया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन सी महाभियोग द्वारा। संविधान के उल्लंघन में राष्ट्रपति को उसके पद से महाभियोग द्वारा हटाया जाता है। राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? सही आंसर है ऑप्शन ए अमेरिका। राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया जो है फ्रेंड्स ये अमेरिका देश के संविधान से ली गई है। किसके वेतन पर आयकर नहीं लगता है? सही आंसर है ऑप्शन सी राष्ट्रपति। राष्ट्रपति के वेतन पर फ्रेंड्स आयकर नहीं लगता है, ये आपको याद रखना है। उपराष्ट्रपति जब राष्ट्रपति के स्थान पर कार्य करता है तब उसे किसका वेतन प्राप्त होगा? सही आंसर है ऑप्शन सी राष्ट्रपति का। याद रखना है आपको, उपराष्ट्रपति जब भी राष्ट्रपति के स्थान पर कार्य करेंगे उनको जो वेतन मिलेगा वो राष्ट्रपति का वेतन मिलेगा।
क्षमादान अथवा मृत्युदंड पाए अपराधी की सजा पर फैसला लेने का अधिकार किसके पास होता है? सही आंसर है ऑप्शन बी राष्ट्रपति के पास। क्षमादान अथवा मृत्युदंड पाए अपराधी की सजा पर फैसला लेने का अधिकार होता है राष्ट्रपति के पास। देश के सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? सही आंसर है ऑप्शन बी राष्ट्रपति जो होते हैं ये देश के सशस्त्र सेनाओं के सर्वोच्च कमांडर होते हैं। अमेरिका के राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? सही आंसर है ऑप्शन सी चार। अमेरिका के राष्ट्रपति का जो कार्यकाल होता है फ्रेंड्स ये चार वर्ष का होता है, ये आपको याद रखना है। अमेरिका में एक व्यक्ति अधिकतम कितनी बार राष्ट्रपति के पद पर निर्वाचित हो सकता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए दो बार। अमेरिका में एक व्यक्ति जो होता है फ्रेंड्स अधिकतम दो बार राष्ट्रपति के पद पर निर्वाचित हो सकता है। मौलिक अधिकार को कौन निलंबित कर सकता है? सही आंसर इसका, सही आंसर होगा फ्रेंड्स का ऑप्शन ए राष्ट्रपति। राष्ट्रपति के पास फ्रेंड्स ये अधिकार होता है कि वो मौलिक अधिकारों को निलंबित कर सकता है। भारतीय राष्ट्रपति को किस परिस्थिति में अपने त्याग, अपने पद से त्याग पत्र देना पड़ता है? सही आंसर इसका ऑप्शन बी महाभियोग लगने पर। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि भारत में अभी तक किसी भी राष्ट्रपति पर महाभियोग नहीं लगा है। अगला क्वेश्चन, संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी राष्ट्रपति। भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं ये संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति करते हैं। अगला क्वेश्चन, अब तक हमारे देश में कितने राष्ट्रपति के खिलाफ महाभियोग चलाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए शून्य। भारत में कौन लगातार दो बार राष्ट्रपति बने थे? सही आंसर है ऑप्शन बी राजेंद्र प्रसाद। राजेंद्र प्रसाद जो थे, जो कि हमारे देश के पहले राष्ट्रपति भी थे, ये लगातार दो बार राष्ट्रपति बने थे, ये आपने याद रखना है। भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जो होते हैं ये भारत के प्रथम नागरिक होते हैं, ये आपको याद रखना है। राष्ट्रपति का निर्वाचन मंडल को किस देश के संविधान से लिया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी आयरलैंड। राष्ट्रपति का जो निर्वाचन मंडल होता है इसे आयरलैंड देश के संविधान से लिया गया है। भारतीय संविधान में राष्ट्रपति का कार्य किस देश के संविधान से लिया गया है? सही आंसर है ऑप्शन डी अमेरिका। भारतीय संविधान में राष्ट्रपति का कार्य किस देश के संविधान से लिया गया? अमेरिका, ये आपको याद रखना है। राष्ट्रपति का निर्वाचन किस विधि द्वारा होता है? सही आंसर है ऑप्शन सी अप्रत्यक्ष निर्वाचन विधि द्वारा राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है। एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। राष्ट्रपति के शपथ के दौरान अगर मुख्य न्यायाधीश ना हो तब राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाएगा? सही आंसर है ऑप्शन ए सुप्रीम कोर्ट का वरिष्ठ नागरिक। राष्ट्रपति की शपथ के दौरान अगर मुख्य न्यायाधीश ना हो फ्रेंड्स तो राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाएगा? सुप्रीम कोर्ट का वरिष्ठ नागरिक। अब ऐसे कौन दिलाता है? मुख्य न्यायाधीश, भारत के मुख्य न्यायाधीश।
भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? सही आंसर इसका ऑप्शन सी राजेंद्र प्रसाद भारत के पहले राष्ट्रपति थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन भाग लेते हैं? एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर इसका ऑप्शन डी उपयुक्त सभी, यानी कि संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य और दिल्ली और पुडुचेरी की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, ये सभी भाग लेते हैं राष्ट्रपति के निर्वाचन में। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवादों का निपटारा किसके द्वारा किया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन सी उच्चतम न्यायालय द्वारा, या बोल सकते हो सर्वोच्च न्यायालय द्वारा राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवादों का निपटारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन, प्रत्येक राज्य का राज्यपाल देश के केंद्रीय मंत्रिमंडल की सिफारिश पर किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन ए राष्ट्रपति द्वारा। प्रत्येक राज्य का जो राज्यपाल होता है फ्रेंड्स, देश के केंद्रीय मंत्रिमंडल की सिफारिश पर किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? राष्ट्रपति द्वारा, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, ये जो क्वेश्चन मैं आपको करवा रहा हूँ एंग्लो समुदाय के दो सदस्यों की जो नियुक्ति होती है, अब इसकी नियुक्ति नहीं होती है, ठीक है, लेकिन कभी कभी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि कौन लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के दो सदस्यों की नियुक्ति करते थे, तो आपका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी राष्ट्रपति नियुक्ति करते थे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, कौन राज्यसभा में कला, साहित्य, विज्ञान और समाज सेवा क्षेत्र में बारह सदस्यों को नियुक्त करते हैं या करता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी भारत के राष्ट्रपति। तीनों सेनाओं का सेना प्रमुख कौन होता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी भारत के राष्ट्रपति जो होते हैं ये तीनों सेनाओं के सेना प्रमुख होते हैं। समान अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली द्वारा किसका चुनाव होता है? सही आंसर है ऑप्शन बी राष्ट्रपति। समान अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली द्वारा राष्ट्रपति का चुनाव होता है, ये आपको याद रखना है। एकल संक्रमणीय मत पद्धति द्वारा किसका चुनाव होता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी राष्ट्रपति। एकल संक्रमणीय मत पद्धति द्वारा राष्ट्रपति का चुनाव होता है। राष्ट्र का अध्यक्ष कौन होता है? सही आंसर है ऑप्शन डी भारत के राष्ट्रपति। केंद्र की समस्त कार्यपालिका की शक्ति किसमें निहित होती है? सही आंसर है ऑप्शन डी राष्ट्रपति में। अगला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री पद की नियुक्ति करने का अधिकार किसके पास होता है? सही आंसर है ऑप्शन डी राष्ट्रपति के पास। देश के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति किसके द्वारा होती है? सही आंसर है ऑप्शन सी राष्ट्रपति के द्वारा देश के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति होती है। अगला क्वेश्चन, भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? सही आंसर है ऑप्शन डी राष्ट्रपति जो होते हैं ये भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति करते हैं।
यदि किसी कारण राष्ट्रपति का पद खाली हो तो राष्ट्रपति का कार्य कौन करता है? सही आंसर है ऑप्शन ए, उपराष्ट्रपति। यदि किसी कारण से फ्रेंड्स राष्ट्रपति का पद अगर खाली हो तो राष्ट्रपति का कार्य कौन करेंगे? उपराष्ट्रपति करेंगे, ये आपको याद रखना है। जब राष्ट्रपति पद और उपराष्ट्रपति पद दोनों खाली हों तो उस स्थिति में राष्ट्रपति का कार्य कौन करता है? सही आंसर है ऑप्शन सी, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जो होते हैं। ये जब राष्ट्रपति पद और उपराष्ट्रपति पद दोनों खाली हों तो उस स्थिति में राष्ट्रपति का कार्य करेंगे, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जब राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और मुख्य न्यायाधीश तीनों का पद खाली हो उस स्थिति में राष्ट्रीय राष्ट्रपति का कार्य कौन करता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन बी, सर्वोच्च न्यायालय का वरिष्ठतम न्यायाधीश, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन बी, राजेंद्र प्रसाद। राजेंद्र प्रसाद जो थे फ्रेंड्स ये भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे, ये आपको याद रखना है। भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे जिनकी कार्यकाल के दौरान मृत्यु हो गई थी? सही आंसर है option A doctor Zakir Hussain जो थे ये भारत के पहले राष्ट्रपति थे जिनकी कार्यकाल के दौरान मृत्यु हो गई थी। केंद्र सरकार की सभी शक्तियां किसके पास निहित होती है? सही आंसर है ऑप्शन सी, राष्ट्रपति के पास। केंद्र सरकार की जो सभी शक्तियां होती है फ्रेंड्स ये राष्ट्रपति के पास निहित होती है, ये आपने याद रखना है। प्रधानमंत्री की सलाह पर मंत्रिपरिषद के अन्य सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? सही आंसर है ऑप्शन ए, राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जो होते हैं ये प्रधानमंत्री की सलाह पर मंत्रिपरिषद के अन्य सदस्यों की नियुक्ति करते हैं। भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन ए, राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जो होते हैं ये कार्यपालिका का अध्यक्ष होता है, लेकिन अगर हम बात करें वास्तविक कार्यपालिका की तो वो प्रधानमंत्री होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संघ की कार्यपालिका शक्ति निहित है। सही आंसर है ऑप्शन बी, राष्ट्रपति में संघ की कार्यपालिका शक्ति निहित है। उपराष्ट्रपति कितने समय के लिए राष्ट्रपति पद पर कार्य कर सकता है? सही आंसर है ऑप्शन सी, अधिकतम छः महीने के लिए उपराष्ट्रपति जो होते हैं ये राष्ट्रपति के पद पर कार्य कर सकते हैं। एग्जाम में कई बार पूछा गया क्वेश्चन है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। अगला वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए कमेंट करके फीडबैक जरूर देना। और हमारा करंट अफेयर का चैनल जो है करंट अफेयर्स बाय रवि, इसको जरूर सब्सक्राइब कर ले फ्रेंड्स। हर एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है हमारा करंट अफेयर्स का चैनल, तो करंट अफेयर्स बाय रवि को जरूर सब्सक्राइब कर लें आप। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? सही आंसर है ऑप्शन बी, राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जो होते हैं ये सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करते हैं। संविधान के अनुसार देश का कार्यपालिका अध्यक्ष कौन होता है? सही आंसर है ऑप्शन ए, राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जो होते हैं ये संविधान के अनुसार देश का कार्यपालिका अध्यक्ष होते हैं। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? सही आंसर है ऑप्शन बी, राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जो होते हैं ये उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करते हैं। भारत के कौन से राष्ट्रपति निर्विरोध चुने गए थे? सही आंसर है ऑप्शन बी, नीलम संजीव रेड्डी भारत के राष्ट्रपति थे जो कि निर्विरोध चुने गए थे।
राष्ट्रपति भवन का डिजाइन किसने किया था? सही आंसर है option D Edwin Lutyens. Edwin Lutyens ने राष्ट्रपति भवन का डिजाइन किया था। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अनुसार देश में आपातकाल कौन घोषित कर सकता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन सी राष्ट्रपति जो होते हैं ये भारतीय संविधान के अनुसार देश में आपातकाल घोषित कर सकते हैं। हमारे देश में अब तक कितनी बार राष्ट्रपति द्वारा आपातकाल लगाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी तीन बार। हमारे देश में कुल मिला के अब तक तीन बार राष्ट्रपति द्वारा आपातकाल लगा है। हमारे देश में अब तक राष्ट्रपति द्वारा कितनी बार वित्तीय आपातकाल लगाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए शून्य। हमारे देश में फ्रेंड्स अब तक एक बार भी वित्तीय आपातकाल नहीं लगा है, ये आपको याद रखना है। भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन है? सही आंसर है ऑप्शन सी प्रतिभा पाटिल हमारे देश की पहली महिला राष्ट्रपति हैं। वहीं अगर हम बात करें भारत की जो दूसरी महिला राष्ट्रपति जो कि 2022 में बनी है फ्रेंड्स, उनका नाम है Draupdi Murmu, ये भी आपको याद रखना है। अखिल भारत प्रशासनिक सेवाओं की नियुक्ति कौन करता है? सही आंसर है ऑप्शन सी राष्ट्रपति जो होते हैं ये अखिल भारत प्रशासनिक सेवाओं की नियुक्ति करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाषा आयोग सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? सही आंसर है ऑप्शन बी राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जो होते हैं ये भाषा आयोग सदस्यों की नियुक्ति करते हैं। किसकी अनुमति से कोई राष्ट्र कोई भारतीय नागरिक विदेशी सरकार से कोई उपाधि या सम्मान पा सकता है? सही आंसर है ऑप्शन बी राष्ट्रपति, यह आपने याद रखना है। संविधान के अनुसार निर्वाचन आयोग की नियुक्ति कौन कर सकता है? सही आंसर है ऑप्शन ए राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जो होते हैं ये संविधान के अनुसार निर्वाचन आयोग की नियुक्ति कर सकते हैं। वित्त आयोग को कौन नियुक्त करता है? सही आंसर है ऑप्शन सी राष्ट्रपति। भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं ये वित्त आयोग की नियुक्ति करते हैं। किसके द्वारा राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की नियुक्ति होती है? सही आंसर है ऑप्शन सी भारत के राष्ट्रपति। भारत के राष्ट्रपति द्वारा मानवाधिकार आयोग की नियुक्ति होती है। राष्ट्रीय महिला आयोग के पद को कौन नियुक्त करता है? सही आंसर है ऑप्शन ए राष्ट्रपति। भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं ये राष्ट्रीय महिला आयोग के पद को नियुक्त करते हैं। राज्यों के राज्यपाल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? सही आंसर है ऑप्शन डी भारत के राष्ट्रपति द्वारा राज्यों के राज्यपाल की नियुक्ति होती है। विदेशों में भारतीय राजदूतों की नियुक्ति कौन करता है? सही आंसर है ऑप्शन ए राष्ट्रपति। विदेशों में जो भारतीय राजदूत होते हैं इनकी नियुक्ति कौन करते हैं? राष्ट्रपति करते हैं, ये आपको याद रखना है। पिछड़ा वर्ग पिछड़ा वर्ग आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? सही आंसर है ऑप्शन ए राष्ट्रपति। भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं ये पिछड़ा वर्ग आयोग की नियुक्ति सदस्यों की नियुक्ति करते हैं। संसद की संयुक्त अधिवेशन को कौन संबोधित करता है? सही आंसर है ऑप्शन सी भारत के राष्ट्रपति जो होते हैं ये संसद की संयुक्त अधिवेशन को संबोधित करते हैं। संसद के किस सदन में राष्ट्रपति के खिलाफ महाभियोग लाया जा सकता है? सही आंसर है ऑप्शन ए किसी भी सदन में।
ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया है, तो आपको याद रखना है कि संसद का जो कोई भी सदन है फ्रेंड्स, इसमें राष्ट्रपति के खिलाफ महाभियोग चलाया जा सकता है। भारत के किस राष्ट्रपति को दार्शनिक शासक के रूप में जाना जाता है? ये क्वेश्चन हर साल एग्जाम में रिपीट होता है। सही आंसर है option A doctor S Radhakrishnan. फिर देखो फ्रेंड्स, अगर आप एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो और बिल्कुल नए हो तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स फ्रेंड्स अगर आपको काफ़ी टाइम हो गया एग्जाम की तैयारी करते हुए, मतलब कुछ साल हो गए हैं, तो आपको फ्रेंड्स पता लग रहा होगा कि ये क्वेश्चन कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में हर साल रिपीट होते हैं इसी टाइप के क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स मेरी कोशिश हमेशा ये रहती है कि कोई भी टॉपिक मैं आपके लिए लेकर आऊँ, कंप्लीट लेकर आऊँ, ताकि आपको किसी भी सोर्सेज पे डिपेंड होने की ज़रूरत ना पड़े। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना और रवि जी के बुक को ज़रूर बाय कर लेना आप फ्लिपकार्ट से और अमेजोन से, हर एग्जाम के लिए काफ़ी यूज़फुल है। 95% से ज़्यादा क्वेश्चन डायरेक्टली हमारी बुक से पूछे जाते हैं। भारत के किस राष्ट्रपति को मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है? सही आंसर है option B doctor A P J Abdul Kalam को राष्ट्र को मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है। कोई भी विधेयक जब संसद में प्रस्तुत किया जाता है, किसकी सहमति से अधिनियम बन जाता है? सही आंसर है ऑप्शन ए राष्ट्रपति। भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से किसके द्वारा हटाया जा सकता है? सही आंसर है ऑप्शन सी संसद। भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से सं, से संसद द्वारा हटाया जा सकता है। वित्त बिल के लिए किसकी पूर्व स्वीकृति आवश्यक होती है? सही आंसर है ऑप्शन ए राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन, लोकसभा सदस्यों को शपथ कौन दिलाता है? सही आंसर है ऑप्शन ए राष्ट्रपति अथवा उसके द्वारा अधिकृत व्यक्ति लोकसभा सदस्यों को शपथ दिलाता है। भारत में किसकी मंजूरी के बिना कोई भी सरकारी खर्चा नहीं किया जा सकता? सही आंसर है ऑप्शन ए राष्ट्रपति। भारत में राष्ट्रपति की मंजूरी के बिना कोई भी सरकारी खर्चा नहीं किया जा सकता, ये आपको याद रखना है। राज्यसभा के लिए सदस्यों को कौन नामित करता है? सही आंसर है ऑप्शन सी राष्ट्रपति। राष्ट्रपति द्वारा लगाए जाने वाला आपातकाल का प्रावधान किस देश से लिया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी जर्मनी देश से। भारत के राष्ट्रपति की तुलना किस देश के सम्राट से की जाती है? सही आंसर है ऑप्शन बी ब्रिटेन। राष्ट्रपति पद का चुनाव किसके द्वारा संचालित किया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन सी निर्वाचन आयोग द्वारा राष्ट्रपति पद का चुनाव संचालित किया जाता है। भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? सही आंसर है option B doctor Zakir Hussain जो हैं ये भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे। भारत के पहले दलित राष्ट्रपति कौन थे? सही आंसर है option C K R Narayan Bharat के पहले दलित राष्ट्रपति थे, ये आपको याद रखना है।
भारत के पहले सिख राष्ट्रपति कौन थे? आंसर है ऑप्शन ए ज्ञानी जैल सिंह भारत के पहले सिख राष्ट्रपति थे। आखिरी क्वेश्चन कर रहे हैं हम इस वीडियो का। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी के लिए रिवीजन वाला पार्ट है, तो रिवीजन वाला पार्ट आप जरूर देखना, इससे आपको सभी क्वेश्चन के आंसर इसी वीडियो में अच्छे से समझ आ जाएंगे और याद भी हो जाएंगे। और लास्ट में दो क्वेश्चन का टेस्ट भी है। अपने कार्यकाल के दौरान किस राष्ट्रपति की मृत्यु हो गई थी? सही आंसर है ऑप्शन सी उपयुक्त ए और बी, यानी कि फखरुद्दीन अली अहमद और डॉक्टर जाकिर हुसैन। फ्रेंड्स इन दो राष्ट्रपतियों की मृत्यु हो गई थी अपने कार्यकाल के दौरान। फ्रेंड्स अब इस वीडियो का एक और बेहतरीन पार्ट कर लेते हैं, वो है रिवीजन वाला पार्ट। ठीक है फ्रेंड्स, तो रिवीजन के पहले क्वेश्चन शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि अगला टॉपिक किस वीडियो पे चाहिए आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन का, राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? सही आंसर है पैंतीस वर्ष। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति पद का प्रावधान है? आंसर है अनुच्छेद बावन। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन का, किस अनुच्छेद में कहा गया है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी? आंसर है अनुच्छेद पचहत्तर। भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? आंसर है Draupdi Murmu. भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति का निर्वाचन के रीति के बारे में बताया गया है? आंसर है अनुच्छेद पचपन। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के शपथ के बारे में बताया गया है? आंसर है अनुच्छेद साठ। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के पुनः निर्वाचन के बारे में बताया गया है? आंसर है अनुच्छेद सत्तावन। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन का, राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? आंसर है इसका भारत के मुख्य न्यायाधीश। संसद द्वारा राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया कितने दिन पूर्व सूचना के बाद शुरू की जाती है? आंसर है चौदह दिन। किसके हस्ताक्षर के बिना कोई कानून नहीं बन सकता? आंसर है राष्ट्रपति। लोकसभा के प्रथम सत्र को कौन संबोधित करता है? आंसर है राष्ट्रपति। फ्रेंड्स अगर आपको मेरा रिवीजन वाला तरीका पसंद आ रहा है तो आपने कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर देना है फ्रेंड्स, ताकि मैं अपनी हर वीडियो में रिवीजन को रख सकूं। ठीक है फ्रेंड्स, तो पूरा वीडियो आप जरूर देखना, सभी क्वेश्चन के आंसर इसी वीडियो में आपको अच्छे से समझ आने वाले हैं और ये राष्ट्रपति चैप्टर का मास्टर वीडियो है। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति का रिक्त पद कितने दिनों के अंदर भरना होता है? आंसर है छः माह। संविधान के किस संविधान के किस भाग में आपातकाल के बारे में बताया गया है? आंसर है भाग अठारह। वह राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करता है परंतु राष्ट्र का नेतृत्व नहीं करता, यह कथन किसके लिए लागू होता है? आंसर है राष्ट्रपति। लोकसभा को भंग करने की शक्ति किसके पास होती है? आंसर है राष्ट्रपति के पास। भारत का संवैधानिक प्रधान कौन होता है? आंसर है राष्ट्रपति। आपातकाल लगाने की शक्ति किसके पास होती है? आंसर है राष्ट्रपति के पास। राष्ट्रपति के पास कितनी तरह की वीटो शक्ति होती है? आंसर है तीन। राष्ट्रपति के पास कौन सी तीन वीटो शक्ति होती है? आंसर है अत्यधिक वीटो, निलंबनकारी वीटो और पॉकेट वीटो।
स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति किस राज्य से थे? आंसर है बिहार। राष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? आंसर है समानुपातिक प्रतिनिधित्व एवं एकल संक्रमणीय मत पद्धति। राष्ट्रपति के चुनाव के लिए प्रस्तावक एवं अनुमोदकों में की कम से कम कितनी संख्या होनी चाहिए? आंसर है पचास पचास। किसी विधि के प्रश्न पर सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेने का अधिकार किसको है? आंसर है राष्ट्रपति। भारत राष्ट्रपति भारत राष्ट्रपति अपनी शक्ति का प्रयोग करते हैं। सही आंसर है सीधे अथवा अपने अधीनस्थ अधिकारियों द्वारा। यहाँ भारत के राष्ट्रपति कर लीजिए। भारतीय संविधान के सत्तरवें संशोधन द्वारा भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में किन दो केंद्र शासित प्रदेशों को भाग लेने का अधिकार दिया गया है? आंसर है दिल्ली तथा पुडुचेरी। राष्ट्रपति के निर्वाचन में राज्य का मुख्यमंत्री मतदान करने के लिए पात्र नहीं होता यदि डैश। आंसर है वो राज्य विधानमंडल में उच्च सदन का सदस्य हो। अगला क्वेश्चन, सार्वजनिक महत्व के लिए किसी विषय पर राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के तहत सर्वोच्च न्यायालय से कानूनी परामर्श ले सकता है? आंसर है अनुच्छेद 143। काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। फ्रेंड्स, आपको क्वेश्चन का लेवल देख के पता लग रहा होगा कि सभी क्वेश्चन जो है एग्जाम ओरिएंटेड हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, हमारी करंट अफेयर की बुक रवि करंट अफेयर्स के नाम से और जीके की बुक रवि जीके के नाम से लॉन्च हो चुकी है। फ्लिपकार्ट अमेजोन से आप बाय कर सकते हो रवि करंट अफेयर्स और रवि जीके, दोनों फ्रेंड्स अलग अलग बुक है। जीके की तैयारी करनी तो रवि जीके पढ़िए, करंट अफेयर्स की तैयारी करनी तो रवि करंट अफेयर्स पढ़िए। फ्रेंड्स, सबसे बेस्ट कंटेंट हमने अपनी बुक में डाला है, आप इसे फ्लिपकार्ट से बाय कर सकते हो। अगला क्वेश्चन, विदेशों को भेजे जाने वाले विभिन्न संसदीय प्रतिनिधि मंडलों के लिए व्यक्तियों का नामांकन कौन करता है? आंसर है राष्ट्रपति। राष्ट्रपति के को भत्ते के अलावा प्रतिमाह कितना वेतन प्राप्त होता है? आंसर इसका पाँच लाख। नामांकन के समय राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार को जमानत के तौर पर कितना रुपए जमा करना पड़ता है? आंसर है पंद्रह हजार। अगला क्वेश्चन रिवीजन का, लोकसभा द्वारा पारित विधेयक यदि राष्ट्रपति लोकसभा का पूर्ण विचार के लिए लौटाता है और लोकसभा उसे पूर्ववत पास करके राष्ट्रपति के पास भेज देती है तो राष्ट्रपति विधेयक को डैश। आंसर है अनुमति देगा। अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति का कौन सा अधिकार है? आंसर है विधायी। भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है। आंसर है भारत में वंशानुगत शासन नहीं है। भारत के राष्ट्रपतियों में से कौन कुछ समय के लिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन के महासचिव भी थे? आंसर है ज्ञानी जैल सिंह। लाभ के पद का निर्णय कौन करेगा? आंसर है संघीय संसद। किसी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का संवैधानिक अधिकार किसको है? आंसर है राष्ट्रपति। भारतीय गणतंत्र का वह कौन सा राष्ट्रपति था जो सदा भारतीय धर्म निरपेक्षता को सर्वधर्म समभाव कहता रहा? आंसर है डॉक्टर एस राधाकृष्णन।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किया गया था। आंसर है संविधान सभा द्वारा। अगला क्वेश्चन, यदि भारतीय उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र करने का निर्णय लेते हैं तो वह अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करके लिखेंगे? आंसर है राष्ट्रपति को। भारतीय संविधान में निर्वाचित राष्ट्रपति का प्रावधान किस देश से लिया गया है? आंसर है अमेरिका। सर्वोच्च न्यायालय के एकमात्र न्यायाधीश कौन है जिन्होंने राष्ट्रपति पद की शपथ ली है? आंसर है मोहम्मद हिदायतुल्लाह। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? आंसर है राष्ट्रपति। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के कार्यालय के शर्तों के बारे में बताया गया है? आंसर है अनुच्छेद उनसठ। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं रिवीजन का। किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के पद की रिक्तता भरने के लिए चुनाव का समय और आकस्मिक निर्वाचन को भरने के लिए निर्वाचित व्यक्ति के पद का कार्यकाल के बारे में बताया गया है? आंसर है अनुच्छेद बासठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन का। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के कार्य एवं शक्ति का प्रावधान है? आंसर है अनुच्छेद तिरपन। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के निर्वाचन के बारे में बताया गया है? आंसर है अनुच्छेद चौवन। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन का। किस अनुच्छेद द्वारा राष्ट्रपति किस अनुच्छेद द्वारा राष्ट्रपति द्वारा राज्यों पर राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है? आंसर है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के पदावधि के बारे में बताया गया है? अनुच्छेद छप्पन। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति पद की योग्यताओं का उल्लेख बताया गया है? आंसर है अनुच्छेद अट्ठावन। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत देश में युद्ध या बाहरी आक्रमण की स्थिति में आपातकाल लग सकता है, लग, लगा सकता है? सही आंसर है अनुच्छेद तीन सौ बावन। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन का। राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आर्थिक संकट की स्थिति में आपातकाल लगा सकता है? आंसर है अनुच्छेद 360। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं रिवीजन का। संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति पर महाभियोग के बारे में बताया गया है? आंसर है अनुच्छेद इकसठ। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन का इंपॉर्टेंट है। संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति क्षमा दान की शक्ति के बारे में बताया गया है? आंसर है अनुच्छेद बहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा में विशेष ज्ञान या व्यवहारिक अनुभव रखने वाले बारह व्यक्तियों को राज्यसभा में मनोनीत कर सकता है? आंसर है अनुच्छेद अस्सी। संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राष्ट्रपति किसी अपराधी की सजा को क्षमा कर सकता है? आंसर है अनुच्छेद बहत्तर। एग्जाम में कई बार पूछा गया क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन, कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के चुनाव प्रणाली को बताता है? आंसर है अनुच्छेद पचपन। भारतीय संविधान में राष्ट्रपति का पर महाभियोग का प्रावधान किस देश से लिया गया है? आंसर है अमेरिका।
नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन का, राष्ट्रपति पद की योग्यता क्या होती है? आंसर है भारत का नागरिक हो, 35 वर्ष की आयु पूरा कर चुका हो, लोकसभा सदस्य बनने योग्य हो और किसी लाभ के पद पर ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? आंसर है 5 वर्ष का। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी भी राज्य के ऊपर राष्ट्रपति शासन लगाने की शक्ति किसके पास होती है? आंसर है राष्ट्रपति। संसद के लोकसभा और राज्यसभा के अलावा तीसरा अंग कौन सा है? आंसर है राष्ट्रपति। भारतीय संविधान के अनुसार कोई व्यक्ति कितनी बार राष्ट्रपति बन सकता है? आंसर है कितनी बार भी। संविधान के अनुसार राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे दे सकता है? आंसर है उपराष्ट्रपति को। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति उम्मीदवार के लिए निर्वाचित राष्ट्रपति उम्मीदवार के लिए निर्वाचित मंडल के कितने सदस्य प्रस्तावक होते हैं? आंसर है 50। राष्ट्रपति उम्मीदवार के लिए निर्वाचित मंडल के कितने सदस्य अनुमोदक होते हैं? आंसर है 50। राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने के लिए सदन के कितने सदस्यों का लिखित प्रस्ताव होता है? आंसर है एक चौथाई। राष्ट्रपति के त्याग पत्र की सूचना उपराष्ट्रपति किसे देता है? आंसर है लोकसभा अध्यक्ष। अगला क्वेश्चन है रिवीजन का, राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए अधिकतम आयु कितनी होनी चाहिए? आंसर है कोई आयु सीमा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के उल्लंघन में राष्ट्रपति को उसके पद से कैसे हटाया जाता है? आंसर है महाभियोग द्वारा। राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? आंसर है अमेरिका। किसके वेतन पर आयकर नहीं लगता है? आंसर है राष्ट्रपति के। उपराष्ट्रपति जब राष्ट्रपति के स्थान पर कार्य करता है तब उसको किसका वेतन प्राप्त होगा? आंसर है राष्ट्रपति का। क्षमादान अथवा मृत्युदंड पाए अपराधी की सजा पर फैसला लेने का अधिकार किसके पास होता है? आंसर है राष्ट्रपति के पास। देश के सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? आंसर है राष्ट्रपति। अमेरिका के राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? आंसर है 4 वर्ष का। अमेरिका में एक व्यक्ति अधिकतम कितनी बार राष्ट्रपति के पद पर निर्वाचित हो सकता है? आंसर है 2। मौलिक अधिकार को कौन निलंबित कर सकता है? आंसर है राष्ट्रपति। भारतीय राष्ट्रपति को किस परिस्थिति में अपने त्याग अपने पद से त्यागपत्र देना पड़ता है? आंसर है महाभियोग लगने पर। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन का, अब तक हमारे देश में कितने राष्ट्रपति के खिलाफ महाभियोग चलाया गया है? आंसर है 0। भारत में कौन लगातार 2 बार राष्ट्रपति बने थे? आंसर है राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? आंसर है राष्ट्रपति होते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने डेली करंट अफेयर पढ़ना है उसका हमारा अलग से चैनल है करंट अफेयर्स बाय रवि। आपको यूट्यूब पे जाके सर्च करना है current affairs by Ravi channel को। फ्रेंड्स, पूरे यूट्यूब पे एक नंबर चैनल है करंट अफेयर्स के लिए, तो आप करंट अफेयर्स बाय रवि को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। डेली करंट अफेयर्स पढ़ने के लिए फ्री में हर दिन डेली पीडीएफ भी दिया जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। सुबह वीडियो आ जाती है, तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें।
नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति का निर्वाचन मंडल को किस देश के संविधान से लिया गया है? आंसर है आयरलैंड। भारतीय संविधान में राष्ट्रपति का कार्य किस देश के संविधान से लिया गया है? आंसर है अमेरिका। राष्ट्रपति का निर्वाचन किस विधि द्वारा होता है? आंसर है अप्रत्यक्ष निर्वाचन विधि। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति के शपथ के दौरान अगर मुख्य न्यायाधीश ना हो तब राष्ट्रपति को कौन शपथ कौन दिलाएगा? आंसर है सुप्रीम कोर्ट का वरिष्ठ नागरिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? आंसर है राजेंद्र प्रसाद। भारत के निर्वाचन में कौन भाग लेते हैं? सही आंसर है संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य और राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य और दिल्ली और पुडुचेरी की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवादों का निपटारा किसके द्वारा किया जाता है? आंसर है उच्चतम न्यायालय या बोल सकते हो सर्वोच्च न्यायालय। प्रत्येक राज्य का राज्यपाल देश के केंद्रीय मंत्रिमंडल की सिफारिश पर किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? आंसर है राष्ट्रपति के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, कौन राज्यसभा में कला, साहित्य, विज्ञान, समाज सेवा क्षेत्र में बारह सदस्यों को नियुक्त करता है? आंसर है राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन, तीनों सेनाओं का सेना प्रमुख कौन होता है? आंसर है राष्ट्रपति। समान अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली द्वारा किसका चुनाव होता है? आंसर है राष्ट्रपति। एकल सं, एकल संक्रमणीय मत पद्धति द्वारा किसका चुनाव होता है? आंसर है राष्ट्रपति। राष्ट्र का अध्यक्ष कौन होता है? आंसर है राष्ट्रपति। केंद्र की समस्त कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित निहित होती है? आंसर है राष्ट्रपति। प्रधानमंत्री पद की नियुक्ति करने का अधिकार किसके पास होता है? आंसर है राष्ट्रपति। देश के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति किसके द्वारा होती है? आंसर है राष्ट्रपति। एग्जाम में कई बार पूछा गया क्वेश्चन है ये। भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? आंसर है राष्ट्रपति। यदि किसी कारण राष्ट्रपति का पद खाली हो तो राष्ट्रपति का कार्य कौन करता है? आंसर है उपराष्ट्रपति। जब राष्ट्रपति पद और उपराष्ट्रपति पद दोनों खाली हों तो उस स्थिति में राष्ट्रपति का कार्य कौन करता है? आंसर है सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। जब राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और मुख्य न्यायाधीश तीनों का पद खाली हो उस स्थिति में राष्ट्रपति का कार्य कौन करता है? आंसर है सर्वोच्च न्यायालय का वरिष्ठतम न्यायाधीश। भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? आंसर है राजेंद्र प्रसाद। भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे जिनकी कार्यकाल के दौरान मृत्यु हो गई थी? आंसर है डॉक्टर जाकिर हुसैन। केंद्र सरकार की सभी शक्तियां किसमें किसके पास निहित होती है? आंसर है राष्ट्रपति। प्रधानमंत्री की सलाह पर मंत्रिपरिषद के अन्य सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? आंसर है राष्ट्रपति। भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है? आंसर है राष्ट्रपति। और जो वास्तविक कार्यपालिका होता है वो प्रधानमंत्री होता है। संघ की कार्यपालिका शक्ति कार्यपालिका शक्ति निहित है। आंसर है राष्ट्रपति में। उपराष्ट्रपति कितने समय के लिए राष्ट्रपति पद पर कार्य कर सकता है? आंसर है अधिकतम छः महीने के लिए। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? आंसर है राष्ट्रपति।
संविधान के अनुसार देश का कार्यपालिका अध्यक्ष कौन होता है? आंसर है राष्ट्रपति। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? आंसर है राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया है, भारत के कौन से राष्ट्रपति निर्विरोध चुने गए थे? नीलम संजीव रेड्डी। राष्ट्रपति भवन का डिजाइन किसने किया था? आंसर है एडविन लुटियंस। एडविन लुटियंस। भारतीय संविधान के अनुसार देश में आपातकाल कौन घोषित कर सकता है? आंसर है राष्ट्रपति। हमारे देश में अब तक कितनी बार राष्ट्रपति द्वारा आपातकाल लगाया गया है? आंसर है तीन। हमारे देश में अब तक राष्ट्रपति द्वारा कितनी बार वित्तीय आपातकाल लगाया गया है? आंसर है शून्य। भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन है? आंसर है प्रतिभा पाटिल। अखिल भारत प्रशासनिक सेवाओं की नियुक्ति कौन करता है? आंसर है राष्ट्रपति। भाषा आयोग सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? आंसर है राष्ट्रपति। किसकी अनुमति से कोई कोई भारतीय नागरिक विदेशी सरकार से कोई उपाधि या सम्मान पा सकता है? आंसर है राष्ट्रपति। संविधान के अनुसार निर्वाचन आयोग की नियुक्ति कौन करता है? आंसर है राष्ट्रपति। वित्त आयोग को कौन नियुक्त करता है? आंसर है राष्ट्रपति। किसके द्वारा राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की नियुक्ति होती है? आंसर है राष्ट्रपति। राष्ट्रीय महिला आयोग के पद को कौन नियुक्त करता है? आंसर है राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन, राज्यों के राज्यपाल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? आंसर है राष्ट्रपति के द्वारा। विदेशों में भारतीय राजदूतों की नियुक्ति कौन करता है? आंसर है इसका राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन, पिछड़ा वर्ग आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? आंसर है राष्ट्रपति। संसद के संयुक्त अधिवेशन को कौन संबोधित करता है? आंसर है राष्ट्रपति। संसद के किस सदन में राष्ट्रपति के खिलाफ महाभियोग लाया जा सकता है? आंसर है किसी भी सदन में। भारत के किस राष्ट्रपति को दार्शनिक शासक के रूप में जाना जाता है? Doctor S Radhakrishnan. भारत के किस राष्ट्रपति को मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है? आंसर है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। कोई भी विधेयक जब संसद में प्रस्तुत किया जाता है किसकी सहमति से अधिनियम बन जाता है? आंसर है इसका राष्ट्रपति। भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से किसके द्वारा हटाया जा सकता है? आंसर है संसद। वित्त बिल के लिए किसकी पूर्व स्वीकृति आवश्यक होती है? आंसर है राष्ट्रपति। लोकसभा सदस्यों को शपथ कौन दिलाता है? आंसर है राष्ट्रपति अथवा उसके द्वारा अधिकृत व्यक्ति। भारत में किसकी मंजूरी के बिना कोई भी सरकारी खर्च नहीं किया जा सकता? आंसर है राष्ट्रपति। राज्यसभा के लिए सदस्यों को कौन नामित करता है? आंसर है राष्ट्रपति। राष्ट्रपति द्वारा लगाए जाने वाले आपातकाल का प्रावधान किस देश से लिया गया है? आंसर है जर्मनी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के राष्ट्रपति की तुलना किस देश के सम्राट से की जाती है? आंसर है इसका ब्रिटेन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन का, राष्ट्रपति पद का चुनाव किसके द्वारा संचालित किया जाता है? आंसर है निर्वाचन आयोग। भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? आंसर है इसका डॉक्टर जाकिर हुसैन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत के पहले दलित राष्ट्रपति कौन थे? आंसर है के आर नारायण। भारत के पहले सिख राष्ट्रपति कौन थे? आंसर है ज्ञानी जैल सिंह। अगला क्वेश्चन, अपने कार्यकाल के दौरान किस राष्ट्रपति की मृत्यु हो गई थी? आंसर है इसका फखरुद्दीन अली अहमद और डॉक्टर जाकिर हुसैन। और फ्रेंड्स एक क्वेश्चन और ऐड कर लीजिए, भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? तो आपका सही आंसर होगा Draupdi Murmu. ये आपने याद रखना है। और आपने मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है कि Draupdi Murmu जो है हमारे देश की कौन से नंबर की कौन से नंबर की राष्ट्रपति बनी है, ये आपने बताना है मुझे कमेंट बॉक्स में। फ्रेंड्स मैंने आपको जितने भी क्वेश्चन करवाए हैं उनमें से दो क्वेश्चन का टेस्ट है, इसका आंसर आपने मुझे कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट कर लेते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? चार ऑप्शन हैं आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति पद का प्रावधान है? चार ऑप्शन हैं आपके पास। फ्रेंड्स ये वीडियो कंप्लीट हो चुकी है। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है, कंटेंट पसंद आया, क्वालिटी पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। फ्रेंड्स आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि अगला वीडियो जो है आपको किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। मैं आपके लिए कंप्लीट वीडियो वो लेकर आऊँगा, चाहे Polity का है, चाहे साइंस का, Geography का, History का, Economics का, कोई भी टॉपिक आपने पढ़ना है आप मुझे बस कॉमेंट करिए, मैं आपके लिए वो वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगा, कंप्लीट वीडियो वो भी। ठीक है फ्रेंड्स, और आप जो हमारा करंट अफेयर का चैनल है उसे ज़रूर सब्सक्राइब करना। अगर डेली करंट अफेयर आपने पढ़ना है, हर एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है हमारा करंट अफेयर का channel, current affairs by Ravi YouTube channel को जरूर सब्सक्राइब करें। हरे रंग का फ्रेंड्स लोगो आएगा, ठीक है, करंट अफेयर्स बाय रवि का जब आप यूट्यूब पे सर्च करोगे उसको जाके फ्रेंड्स आपने सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना है। ठीक है फ्रेंड्स, और दूसरी सबसे बड़ी बात फ्रेंड्स, अगर आप हमारी करंट अफेयर की बुक लॉन्च हो गई है रवि करंट अफेयर बुक के नाम से, और हमारी जीके की बुक भी है रवि जीके के बुक, रवि जीके बुक नाम से, उसको फ्रेंड्स आप अमेजन फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हो फ्रेंड्स। हर एग्जाम के लिए काफ़ी यूज़फुल है हमारी ये बुक। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.